दिल ही तो है मेरा हम अबा ये ढूट ना जाए गई लगता है ठड़ तनहाई से ठस जाए ना हाए गई रिष्दों में ही अलजी हुई रह जार ना ये जिन्दगी अब क्या करूँ किसे कहूँ जाओं कहाँ ए दिल बता ए दिल बता ए दिल बता साइदा का ना फॉन आया है वो कह रही थी के रुखसती की तकरीब बड़ी धूमधाम से होगी और वो भी उनके घर से तल तुम्हारी से दिली मुराद को रही है निदा से क्या तो दिया है मगर रिष्टा भेजने के लिए स्टेट रिटन भाई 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 कहां से ले कि आओंगा कुछ तो करना पड़े का आखर मताहर खान से अपनी मामा का बतला जो लेना है हांटी वो मामा ने आप लोगों को कौल पर इंविटेशन तो दिया है लेकिन मैंने सोचा किए मैं खुद आकर आपको इंवाइट कर बहुत अच्छा किया बटा बहुत अच्छा किया बटा ये निद्बे में क्या है जी वो ये ड्रेस है मैंने लिया है हिवा के लिए मैं तुम्हें कितनी देर से कह रही थी तुम्हें ख्याल ही ना आया इस बात का अमी जान को वजा भी तो हो ना यानि अब तुम इंतिजार करोगे कि जब पानी सर से गुजर जाएगा अमी मैं निदा की तरफ से बिलकुल परेशान नहीं हूँ मैं तो अपने माजी को लेकर खौफ सदा हूँ कहते हैं ने कि इनसान का बोया वो उसके सामने आ जाता है मेरा गुना मेरी खलती कहीं मेरी बेटी के सामने ना आ जाए नहीं बेटा ये तुम्हारा वहम है अल्ला ताला हमारी बच्ची के नसी बच्चे करें रही बात तुम्हारे माजी की तो पेटा तुमने एक कम जर्फ औरत के साथ पाड़ुकात रखे हुए थे और उसका सदे बाप लाजमी था मगर तुम्हें मेरा फैसला देखा एक सीधी साथी और अच्छी और ने तुम्हारी जिंदगी जनत बना दी अन्या आपने नेदा के बारे में कुछ सोचा है हाँ बेटा साइदा ने एक दुजगा बात की है मेरी बीमारी बीच में आ गई तो इसलिए जरा ये कुछ मामला दब सा गया अब देखो ना बेटा इस घर में बहुए आने को है बस अब तुम लोग कोई अच्छा सा घरान आपना देखकर ना निदा के हाथ भी लेकर दो मुझे कोई अतराज नहीं है अम्मी जैसे आप बेहतर समझे आप बेटा अला बेहतर करेका इंशाला किया शारम भाई मैं आपकी साली हूँ और आप मेरे नहीं कुछ नहीं लेकर रहा है नहीं साली साइबा मैं तो नहीं ओढ़े आपके लिए लेकर तो फिर क्या तरह तरह रहा है तो अब रहा है अगल रुषती के बारे में वैसे तो शायद मामा ने आपसे बात कियो लेकिन मैं परस्नल तौप रहा हूँ एक पार्टी अरेंच कर लेते हैं कुछ रेलेटिव और च्लोस फेंट आजेंगे वो जो बिटा चाहे, आप जड़ा मेरी बास चुनिये, आप बैठो बिटा, चाहे लो बिटा मैं, आप जड़े, आप जो बाती ही, आप याओ, शारम भाई, पाटी ऐसे होगी, जैसे फिल्मों में होती है, बिल्कुल ऐसी, आप नहीं याओ, पर ऐसी पार्डी तो नहीं होगी लेकिन उससे कम भी नहीं होगी तेख ना बहुत अच्छी सी दावद होने में लिए एवरीधिंग, एवरीधिंग बड़ा मजा आएगा, मैं तो जरूरा हूँ और आप आप आए मिला जी जी नहीं है नहीं है यह आप आओंगी अगर यह इनकी मरसी है तो इनने फोर्स मत करो लेकिन शारम भाई अरे बेटा कहां चलती है चाय वाई तो पीलो अगर इसे क्या हुआ अगर इसे क्या हुआ आप आप निदा को लेकर बहुत हसास हो जाते हैं मैंनी कहा है ना सब ठीक हो जाएगा आप डरता हूं साइदा डर कैसा डर में समझी नहीं आपकी बारत क्या बात है मुझे लगता है आप मुझे कुछ चुपा रहे हैं यह देड़न आपकी लगता है इसे वात बहुत से ओटते हैं को जो तुम भी नहीं चेहँ और थे कंष़ तक रेड़ों एश्री को भूल जाना ब़ूँटा थाँ तो इसे अमी जान भी यही कह रही थी जी हा भाई अभी तो हमारे शारेम और साथ की शादी की तक्रीबात भी शुरू नहीं हुई और आप अभी सही निदा के बारे में सूच ने लगें कि सोच तो मैं बहुत अर्से सरा हूँ अब तो सर्फ अमल करना बाकी रह गया है अगर आप कहें तो मैं निदा के लिए उन लोग को बुलवा लूँ जो पार्टी में मेले थे नहीं वो पार्टी जो है वो शारिम और साथ के लिए ही रहने दो उस पर रिष्टिदारों को आन मैं क्या बता हूं तुम्हें सहीदा इस तस्वीर के पीछे मेरी जिंदगी के कितने राज चुपे हैं अगर मैंने तुम्हें बता दिये तो तुम बरदाश्ट नहीं कर सुकोगी क्या मुसीबत है तुम्हें से गुसरते नहीं कि इन लोग को फिर से मेरी शादी की पड़ चाती है उपर से यासर भी तो कितना वत लगा रहा है कि पहले भाली की शादी होने तो फिर में अपने घरवालों को लाओंगा अगर ऐसा ही चलता रहा ना तो एक दिल ये लोग मेरी शादी करवा देगी और यासर अपनी भाई भावी को इलाता रह जाए गाँ या अला मैं क्या करू निदा जी भाई वो तुम कह रही थी ना क उज्दाएगा नहीं भाई मेरा मूड नही है आप लोग करेना अब तुमी क्या हो गिए भलके सबकु क्या हो गिए जिसे दखो मूह मनाए बैठाए तुमो के अब और वो हिभाब उसने भी पारडी प्रारे सिंकार अखर खुशी अमनाने में हर्ची क्या है भाई वो तुम्हारे सामने तो कह रही थी वह लेकिन दादी जान के आगे भला दाद क्या कहेंगे तुम अपना बताओ आर यू इन और नॉट तो पर ठीक है मैं मनी फ्रेंड्स को इन्वाइट करें देती हैं यह हुई न बात अ मिखब हो अ ऑचки अं आर गटाना हंती है बात बद क्या स्क्रार क के सकाथ ह सूरो अपना क्या अचरे आ यह कुछ नहीं पस पार्टी मेरी बर कहालो और जरे उन्तलम वर हो और ड्लम स्क्राइब सब्सेधियं दाए निए पार्टी मैरी उस्युसे अटी वहू RICH τद्टते प अरम भाई थे न आज कह रहे थे पार्टी रखिये हमारे निका की हुशी में यू आर मोस्वेल कम हुदाफर कि अचे भी हो अंने हेँ तो चले क्या होगा इए कुछ नहीं इस घर मेंजोभी हो कम है पता भी तो चले क्या होगा हुआ आपको तो जैसे कुछ पता ही नहीं है कि क्या हुआ अपटा भी छुको आपको नहीं पता कि क्या किया आपकी चाहेती ने क्या किया सारा ने हो हो सारा नहीं सारा आपकी चाहेती कब से होने लगी वो आपकी हिबा उसकी बात कर रही हूं मैं शारम आया था महरानी ने शोहर के मूँपे इंकार कर दिया तकरेग में शिर्कत करने से मैं मानी नी सकता है जरूर कोई बच्जा होगी क्या बच्चे हो सकती है? शारम आया था उसे बुलाने के लिए किनी बेरहमी से ठुकडा दिया उसने अरे क्या सोचता होगा कैसी नाफर्मान भी भी मिली है यह तो खुलम खुला शोहर की नाफर्मानी हो गई ना देखो नासरा तुम हामुखा बात कोल जा देगे अच्छा यही बात अगर सारा करती तो थब तो आप कुछ भी ना कहते लेकिन ना भी ना बात तो हिब्बा ने की है ना आपकी चे हेती ने उसकी भाजो है वो तो माननी पड़ेगी ना सल्ला तुमको हिदाज देडे नासरा है हाँ, यह यह जो ताइजान यह लेंजी गरम-गरम वेचेबल सूप आगया है अब जल्दी से सारा पीजए नहीं बेटा अभी मेरा दिल नहीं चाहरा है इसे वहां रख तोड़ा सा तो अभी रख तो अभी रख तो अभी रख तो अभी रख तो इसे बाते करो बस बेटाव अच्छी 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 मुझे यह बताओ बीटा पार्टी के तयारी कहां तक पहुंची है कैसी पार्टी दादीजान जिसके पार्टी प्लान की थी उसी निंकार कर दिया क्या? हिर्बा ने? रहे नहीं वो तो बहुत सादतमन बच्ची है मुझे उसे ऐसी तवक्व ने थी कोई वज़ा तो होगी बिटा अब वैसे उनके घर का मौल कैसा था? सब ठीका दादीजान यहां तक के नासरा अंटी और सारा तो तयार भी होगे थे हिबा तुमने उसे पुछा ने? क्या पूछता दादीजान? उसने तो साफ इंकार करती है यह तो कोई बात नहीं तुम उसके शोहर ओबटा उसको बताते कि यह तुमारी खाहिश है छोड़े दादीजान वैसे भी घर में कोई इस पार्टी में शामिला के लिए यह तैयानिए इन सब की छोड़े मैं सब को दिख लूगी तुम बस तयारियां करो अच्छा, आप सुखे बिलाओ देतु अलिशाए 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 कोई कोई लोगाई अधर बादल कर जेने और उधर चम चम शुरू इबर होने से कम नहीं चले तुम मुझे इस बात का जवाद दो कि तुमने किसके गहरे पे इंकार किया नासुवेन, कैसी पाटी? मुझे कुछ समझ भे नहीं आ रही आपके बाद है? आपको पता ही नहीं है यह तुम्हें शारेम को इंकार करती? यह क्या तरीका हुआ? घर आएवे महमान को इस तरह सद्रुतकार दिया और वो भी वो महमान जो तुम्हारा होने वाला शोहर हो अबू शारेम भाई ना बहुत अफसुर्दा लग रहे थे चाई पीके भी नहें गय तुम चुप रहोगी? यह बतुम बतुम क्यों किया इंकार? जवाब दो जवाब भाई अधर बादल गर्जेने और उधर चम चम शुरू इबर होने से काम नहीं चले तुम मुझे इस बात का जवाद दो कि तुमने किसके गहने पर इंकार किया चोटी अबू, मेरा दिल दुखाने का मुकसद धर्गेस नहीं था मैं तो सिर्फ यह कहना चाहती थी कि तादी चान की तब इत बहुत खराब थी वो अस्पताल में थी और ऐसे में घर में शुर शराबा होता सिर्फ इसलिए मैंने इंकार किया यह यह अगर कोई बात अपनी मनमानी हो ना तो इंसान रो दे और यह बेवपूफ लड़की तू भी अगर बच्चों से अपनी से ली बाते शीख लेती ना तो आज काम्याम उती तो बहुत थी तेज लड़की अभी अल्लाइक मुच्छेस करो दादी मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन डैड माने तब ना मैं तुम्हारी दादी हुआ मैंनी कह दिया ना के पार्टी करो तो बस पर करो तो बस पर टीक है मैं अपनी सारी फ्रेंड्स को इंवाइट कर देती आपकर अभी फोन करो थैंक्यो दादी दादी कुछ मुजिक के इंसाम करवा ले पेड़ा एक दूस डीजय उसको बलवा ले हाँ पुला लो उसे पुला लो औरकेस नहीं बिलकुल नहीं ऐसा कोई भी काम नहीं होगा जिससे दादी की आराम में डिस्टर मुझाओ समझे आप लोग सुनो ना तू पास सुनो अब तुम उस पर हुकम चलाओगी दादी यह आप क्या कि और मैंने कब कहा के मैं आप पर हुकम चलाओगा मुझे एक बात बता है अब यह आपकी वो हुमार है जिसमें सिर्फ आपको आराम की सकती है ना बस अपना मशवर अपने पास रखो मैंने पार्टी को करना है तो बस करना है क्या दिया ना दादी ची मुझे सैलिबरेशन से कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन हाँ सेलिबरेशन अर्वोरी है सेलिबरेशन आराम से भी तुल सकती है अला गुलभ भाट जरूरी है देखो बेटा मैं तुमसे कोई भाष्ष न हिकरनीगा मुताहिर अपनी संजीटी के वज़जे से और तुम अपनी समझदारी के वजजे से दुनिया से बेजार हो, पार्टी होगी, सोग होगी, ये मेरा होकम है. ठीके दाज़जा, आपकी मरसी, मैं डैट से तुदी बात कर दो, वही आपको समझाएंगे आपको. चोटे अबू, आपको लगता है कि मैंने बाकी में गलत किया? हैने तो अपने दोर पे सब सही किया था, शायद इनको गलत लगाओ. बिटा बात तुम्हारी गलती के नहीं है, बादर असल यह है कि कभी कभी हमें कुछ फैस्टे दूस्रों की मर्जी के मताबिक करना चाहिए. प्रहएं में ने ये सोचा, कि शारम जो दावतनामा लेकर आया था,reditकर रहे हो kuoles, इसका मतलतोा है? इसका मतलब ये ह much हुआ हिए, इसका मतलब ये हुआ है, तो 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 ऑसकते हैा ये होला है? मैं तो बस यही चाहती थी कि जादे जान की तब जादा खराब ना हो जाए छोटे अबू अब क्या होगा कुछ नहीं हो गलता है तुम जा के शारिम को बनाओ देख जाए हो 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 है अब हो है अब हो हो है अब है अब है अब ही तो कल पर्सों मिलके गए एक दिन भी नहीं रह सकते उनके बगए कर दिन पर इसए इसी कोई बात नहीं है कैसी बात है फिर ऐसे पूछना चाहता हूं जा अब हो पार्टी में आएगी और आप बार बजजे के बारे में पूछते और एक वह जो मेरे बारे पूछते ही नहीं है हाँ साथ थोड़ा रिजर्फ सा है लेकेन बिलका बहुत इच्छा है यह तो मैं जानती हूँ अच्छा अब रिवास से बात कर सेता हूं हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल एक मिनट रुकी है बज्जो बज्जो किया बात है सारा यह लो बात करो किसका फॉन है शारम भाई यह लाइन पे बात करो जल्दी से बात करो हेलो एक मैं बहुत सिंपल सा रड़का हूं स्ट्रेट बात रखने नहीं आती कुझे जो दिल में आता है साफ साफ कह देता हूं जीप तुम्हारे इंकार ने मुझ बहुत हर्ड किया है मैं नहीं जानता कि तुम्हें इसा क्यूं किया लेकिन सच बुछू तर यह पार्डी में तुम्हारी अरेज की तुम्सुन रही हो ना जीप तुम्हारे जवाब सुने बगैर नहीं रखंगा मुझे बताओ दू पाだी में आ रही हो या नहीं क्या हो गया ऐस पो और गख़ा इंक बिल्गा कैसे कटattend है बाहर गंटी हो लेई है बार गंटी की तुमने फून काटिया और वो बात करे थे तुमसे सारा पता नहीं कैसे कर गया सची सारा अब क्या होगा अब कुछ नहीं होगा दुबारा से फून करो वरना बुरा मान जाएंगे मैं मिला कर देंगे नंबर काट दी उन्होंने, पक्की बात, तुमसे नराज हो गया शारिम भाई पर देखो, पता नहीं क्या होगा पस अब तो बलकुल ठीक है, लेकिं डॉक्टर ने जादा से जादा अराम करने के लिए कहा है अब बताये हमारी बहुए कैसी है जी वैसलना का शुकर वो असल में मुझे आपसे माज़त करनी थी हिबा की तरफ से माज़त? किस बात की माज़त? जी वो कल शारम आये थे पार्टी की दावत देने के लिए आप यकीन करें हम सब तो तयार बैटे थे अगर नासो बहन कैसी पार्टी? मुझे कुछ समझ भी नहीं आ रही आपके बाद है? आपको पता ही नहीं है फून ही नहीं उठा रहे बहुत बुरा किया है तुमने बज्जो असकरो ना सारा मेरा दिल तो वैसी बहुत गबरा रहा है अरे आप दिल गबराने का क्या फाइदा? ये तो लाइन काटने से पहले सोचा चाहिए था ना फून ही नहीं उठा रहे अच्छे है शारिम भाई सब कुछ भुला के तुमसे कॉंटेक्ट किया पाटी में बुला रहे परसे बहुत बड़ी बेहुकूफी किये तुमने सच क्यारी हो ना सारा तेरा ऐसा हर्गेस कोई मतलब नहीं जो भी मतलब था लेकिन अब भी जो हुआ है वो बहुत बुरा हुआ है बस मैटब वो साइटाला काम हो गया? जी रहा है बुक्षालो गुट डैट वो मुझे आपसे जरूरी बात करने दी है हाँ बोलो दादी चान एक पार्टी अरेंज करा रहा है मेरे और शारेम के खुशी में तो आपको कोई इतरास तो नहीं है? मुझे क्या इतरास होगा बेटा? तुम्हारी तादी ने का है तो मैं उसके पर मना तो नहीं करूँ हाँ अमिजान के हम भी यही चाहते हैं मगर अब हालात के पेशे नजर हमें यह करना पड़ रहा है आप समझें तो ना प्रेज यह साथगी यह कंजूसी यह सब मेरी समझ में नहीं आरा बिलकुल कि इसका मान जाए नहीं कोई मानने वाली बाती दुमधाम से होगा फॉक्ष्ण अच तीक है जैसे आपकी खुशी है लगता है कि बच्चों ने खुद से पार्टी का प्लैन बना लिया माब को तो कुछ पता ही नहीं थो यह कैसे हो सकता भई मैंने सईधा भेहन को फोन किया था खबा ने जो गड़बर की थी ना उसकी माफी के लिए तोबह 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 तावा भई दामाद के साथ को इस तरह करता है बात क्या हूई यह बताओ बैस सईधा तो खुद सारे मामले से ला इल्म है पच्छों ने पता नहीं खुद से ही प्लाइल रा लिया देखो नासा असल तक्रीब तो रुखसती किया रहा है वो तो हो ही रही है पिर क्या परिशानी है तो पर लो भी भला कैसे परिशान नहूं मेरे रिष्टेदार हैं खांदान वाले हैं रुखसती पर क्या वो नहीं पूछेंगे कि निकाह कैसे हुआ कहां हुआ कब हुआ क्या जवाब दूगी सब को सच बता ज़े ठीक है क्या क्या हुआ क्या हुआ सारा बहुत बड़ी गड़ गड़ हो गई है अम्मी अभू बैटके इतनी देर से बाते करें और मुझे लगड़ा हुआ सिर्फ तुम्हारे बारें बाते कर रहे हैं सारा मैं कुछ ने किया प्लीज उने संझाओ सब कुछ अंजाने में हो गया बजो बागल हो ग होगी हाँ आखिर आखिर आपने क्या सोचकर हिवाज ऐसी लड़की से मेरी शादी तैकी एक ऐसी लड़की जिसे बात करने की तो तमीज तक नहीं है क्या कह रहे हो चाले जी सही कह रहू मैं बले अपने घर्वालों के सामने मुझे जलील किया और अब इस तरह से जारे हैं ये किस लेजे में बात कर रहे हो तुम ये बात नहीं है अमीजान पर शारिम ने ये गलत किया है उसे हमसे पूछतो लेना चाहिए था अच्छा बेटा जो हुआ सो हुआ अब उसकी बात नहीं रही बात हमारी गो गई मीजान आपकी सहत भी इस बात की इजाज़त नहीं देती कि हम जोड़ो बेटा मेरी सहत की फिकर मत करो मेरी इज़त की फिकर करो क्या तौक्टी रह जाएगी हमारी नासरा के सामें और वो जो सारा से मैंने वादा किया है वो क्या सोचेगी कि दादी अमा ने वादे का पास नहीं रखा यह लो और अब ठीक से बात करना फोन निय pudding ह हासा प्रहत प्रिये से मिला वादा बज्यो क्या हो गया है अउब दुर.' जो सदीव कि दूबारा मिला बज्ण करते लग कि इसवешь आपrocket लेकिन सारा मैंने तो कुछ भी नहीं किया उफ पच्छो प्लीज ये मुझे नहीं समझाओ मैं जानती हूं कि तुमने कुछ नहीं किया शारे भाई को समझाओ ये अच्छा फोन में लाते हैं हां बात करो मैं जरा अम्मा को देख्या हूँ चलो तुम्हारी बात रख लेती हैं मैं कुर्सी डाल कर एक कौने में बेठी रोंगी लेकिन तुम लोग बच्चों की खुशियां मत रोको बेठा ये जिन्दगी में एक तफ़ा ये मौका आता है इनको खुशियां मनाने दो ठीक है में जा हम दो दिन बात तक्रीब रख लेते हैं सईदा तुम ऐसे करो कि नासरा को फोन करके मतला करते हैं जी अच्छा अरे ये किसका फोन आगया अब हेलो जी जी असलाम लेकुम कैसी आँ हला का शुकर बिल्कुल ठीक ठाग जी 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 मोजी जी जरूर बर जी डूम क्या? तो आपको बिल्कुल भी नहीं बता रहे यानी अपने अपनी तरफ से देता है जारे दापते सबको चलें ठीक है ठीक है जी बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा साथ बेटा घर के तमाम मुलाजमों सो कह दो अब कोई जुटी नहीं करेगा घर में तक्रीब है जी रादाचान आप बिल्कुल बेफिक हो जैसे आप कहेंगी वैसे हो हाँ मिशाला है शारिव बिटा मैंने तुमसे कहा था ना घर में पार्टी जरूर होगी तो देन के बाद कर ने तक्रीब है तुम बस तैयारी शिरू करतों मुझे नहीं करनी कोई पार्टी क्यों यह तुम क्या कहरे हो अब जब सब मान गई तुमने मूप ला लिया है केले आपुजे एक बाग का भोग है, आखिर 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 ने क्या सोचकर हिवाज एसी लड़की से मेरी साधी तैकी है? एक ऐसी लड़की जिसे बात करने की तो तमीज तक नहीं है क्या कह रहे ओ शानीड जी तटीक हो मैं जी बात अखिर में। अंचे है? अश्राइम। ये किस लेजे में बात करे हो तुम। माख ठीक है तुमारा? I'm sorry dad. Mutaheer? Is ते मेरे से किस लेजे में बात किये? आज तक इसे बात नि की? इसको कुछ नहीं हुआ, बस हालात का असर है, एक दो दिन में ठीक हो जाएगा आप प्लीज फिकर मत करें आदे गंटे से आपके साथ मा घजमारी कर रही हूँ क्या है, क्यू है भाई मुझे बच्चियों के पास भी जाने दे उनको भी जाकर बताओं ता कि भी तैयारी कर ले अहाँ, जाकर बता दो बच्चियों को भाई अच्छा आप बास सुनो वो, इन्नोंने हमारे महमाने को भला है जी, करीबी, करीबी तो फिर एक काम करते हैं, मैं अल्टाफ भाई को कहे देता हूँ क्या, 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 ना इल्टाफ भाई को क्यूँ करीबी लिष्टेदारों में तो वही है आद है, जो बच्चियों की सगे पूपा है वाँ, वाँ, कमाल सगे हैं जुनोंने कभी एद बकरीद पे आके बच्चियों के हाथ पे एक धेला तक नहीं रखा तुम ऐसी बाते क्यों सोच रही हो नासरा, हम दूसरों से ऐसी उमिदे क्यों रखें अल्ला का दिया मारे पास सब कुछ है नासरा नहीं दे, चले सारा के लिए नासरी, हिबा का ख्याल कर ले बाई की वफात के बाद किसी रिष्टे दार ने अज तक पूछा तक नहीं उसके सर पे हाथ तक नहीं रखा किसी को नहीं बलाऊंगी, मैं तो सिर्फ और सिर्फ बलाऊंगी तो अपने मेके बालों को बस पच्छो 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 अम्यारी शामत आ जाएगी, अब क्या होगा बताओ शाबाश, भई वैसे तुमने कोई कसर नहीं शोड़ी हमें जली करवाने में, तो अल्ला का शुकर है कि मैने माफिया मांगी, पाओं पकड़े, तब जाके बाद बनी तो क्या कहा सेदा खाला ने? अरे कुछ भी नहीं, बस कुछी देर में उनका फॉन आ गया, तक्रीब में बुला रही है आपकी सिर्फ ये बादी? नहीं, नहीं, ये भी बोला कि जितने रिश्टेदार है न, उनको भी इन्वाइट कर लो, और लड़की की सहेलिया भी आ जाए आपकी कमाल कर दिया अपने, अच्छा चल बस पहने दे, देख भी इबा, तु भी मेरी एक बात कान खोल के सुन ले, भी सुस्राल में ये कहानिया नहीं चलेंगी, अगर उन लोगों ने कलकला को तुमें निकाल दिया, तुम्हारी ना मा है ना बाप है, किसके पास आकर हो अगर आपको तब ये असली ड्रामा बता ही नहीं कि व्कवा क्या है, चौँ मुताहिर बिटा, शारिम अब तक नजर नहीं आरा, फोन करके मालूम तु करो मेरे से बात हो चुकी है, वो अभी तक अपने दोस्तों के साथ है तो आप आता ही हो अच्छा, फिर उसे कहो कि अपनी दोस्तों को पार्टी की दावत देते है सेमी जान, वो निदा की ड्यूटी लगाई हुई है, साईधा ने, सब को बुलाने की, उसके इतनी हैं चीज़ें वो बच्छों ने संभाली हुई है, आप फिकर मत करें अच्छा सेमी जान, एक वादा कीजिए बोलो वो वादा ये, के पार्टी के दौरान आपको जहां भी बिठाया जाएगा ना, आप वहां से हिलेंगी ने यानि में मेहमानों का इसकबाल भी ना करूँ अमी जान, आपको पता है क्या आपको डॉक्टर ने क्या का है आपने बिल्कुल नहीं थक्या और आपने पहले भी वादा किया था और प्लीज इस वादे से मुक्रिये गा अच्छा, नहीं मुक्रूंगी, तुम निदा से को मुझे जरा मेहमानों की लिष्ट दिखा दे, कोई रहना जाए बिटा ठीक है मिदा, मैं निदा को आपकी पास से उन्हें है हाँ बिटा अल्लाह तेरा शुक्रे ना तुने कसम उठा रखिये के हर मामले को बिगार के इदम लेगी तब ही तुझे चैन आएगा, किस दिन सुकून मिलेगा तुझे नई जोटिया मैं ऐसी बात नहीं आप मुझ से कसम ले ले, मैंने जान बुच के ऐसा नहीं किया अब चाहें तु सारा से खूच से बास बास, सारा को भीज में मत लेके आओ, ज्यादा सफाई देने के जरूरत नहीं तुमें और वैसे भी तुमने जिसको सफाई देनी थी, वो तो तुमारी शगल देखने के लिए तैयार नहीं है मेरे खुदाया, मैं क्या करूँ, अब क्या होगा अगर तेरी विज़ा से मेरी बेटी का घर की खराब होना तो तुझे मैं जिन्दा नहीं चोड़ूँगी, कान खूल के सुन ले ये मेरी बाद मैं पूछती हूँ के शारम को तैक मैं zarكن करने की तुमेह जरूरत ही क्या थी, ढोल क्यों किया छोटी अम्मी, मेरा दिल कर रहा था बस हु, मेरा दिल कर रहा था, तो बीपी अपने दिल को ना ज़रा कोबू में रख, इस तारह से ये घर नी बसा करते अम्मी, बस करें भी, वैसी बज़े परिशाने शारम भाई के वज़से, हाना, आप बोले जारी है अच्छा अच्छा, एक बात मेरी कान खोल के सुन ले, अगर आइंदा मैंने इस तरह की तेरी कोई बात सुनी ना, तो मुझसे बुरा कोईगे हूँ, चल जा, जए चोटे मई, जिकल के था, तो इसके इतनी साइड़े क्यों लेती है, तो आपसे ही करती हूँ ना, निदा, मै अभी भी तुम्हारी कॉल सुने के लिए भाएर आई हूँ, तो एक कॉल यहां भी कर देती है, हाँ, हाँ, और तुम यहां आके मेरे डैडी से मार खाते है, है ना, तुम मजाग समझ रही हूँ, नहीं, नहीं, मैं बहुत सिरियस हूँ, तो फिर ठीक है, मैं पार्टी में हूँ, नहीं हूँ जातान, उननलता किअ है, हीमें ड़रे के हूँ, भी मेंifikड कर देगई पार्टी में तुम कॉच ouच ना मुम्किन है, तुम से मिलने के लिए मेरे दीए कोई बी चीज ना मुम्किन नहीं हूँ, नहीं पार थाझ है तो फिर मैं आए हूँ, तुम से मिल बहुराईया, बहुराईया यह बात है इस चीज की गभाई देती है वो कितनी पाक दामाने घर की इजद क्या होती है शारेम भाई आप पहले शक्स हैं जनोने उनके दिल पे दस्तक दी और आखरी भी कुछ हाथ नहीं आएगा अजी रहने देवस सब समझती हो जाईए ना अब आपको देव नहीं हो रही क्या मैं उसे तिन को कोशता हूँ जिस दिन तुम से मेरी शादी होई थी तूटे दिलों केलते जार सुनता यहां कोई नहीं फिर किस लिए आहे बरे फिर किस लिए रोए कोई कब तक भला यू दर्द के इस पोज को ढठोए कोई इस जिन्द के मेरा दिन वजी यहां बहुरायां किसित की थैंच कि म Например जिस ढध पनी ओयुरायां आहां, आहां